तेंक्यू जायंज और परिया जी आपके पुए टीम को सब्सक्राइब करें अबस्तित हैं मैं बहुत बहुत बढ़ाई दूंगा कि आज बहुत अच्छा धम से दोनों हमारे सेंटर में आप लोगों ने ट्रेनिंग का प्रोड़ा करता और अभी जैसे मुझे बताए गया है कि जो हमारे ट्रेनिंग सेंटर के भी जो प्रोणुख लोग है जो अच्छी इस्टर्वेशन में भाग ठाथ लेंगे उनको भी आपके पुलाए गया है मैं सबसे पहले आप लोगों को बहुत बहुत करने देना सामूगा और एक बहुत ही महत्मून भागिरत प्रयास जो आप हम सब दिलके विभाग में साइद कहीं बाद आम लोग को जो करने जाए देने उसके लिए मैं एभांस में जो रहा सुपकामना ही आप लोगों को दूँगा सुबह जव आप लोग का पास प्राण भूँता उस समय में और कहीं इस आइजना कारणों से आज विजी था इस कारण समय सुझनानी पाया था और और अग्वारतू जैसे मैंने देखा हमारे ग्रूप में ने देखा कि चतिजगर के 500 संभाग में हमारे विभाग के इंगि अग्वारत सफ्रेक्षन का काम है उसमें लगे हुए मस्टर क्रेणर के द्वारा हमारे जो प्रमूख स्रेक्षन करने वाले जो अधिकारी इसे सुप से जो SGOE और साभी अग्वारस अधिकारी ने के सात-सात हमारे बरिस अधिकारी वन जो E-Level के है, B-Start है, SC-C-Start के है सभी के आज ये आयूजन जो है लगवाग पुरा प्रदेश में सभी जड़ा में प्रारम हुई है और ये प्रिगंतर चलेगी जैसे मुझे बताएं गया है मैं चाहा था कि ये जो सर्वेक्शन का काम है ये केवल विभाग तक सिमित ना रहे और केवल विभाग के कुछ अधिकरियों तक सिमित ना रहे या उनके तक ही जानकारी जो है ना रहे इसलिए मैंने अपने बरिश करिकारी उसे निर्देश किया था कि इसके बारे में आप जो संभाग आयूक्थ है उनके जो प्रशासन है जिला प्रशासन है उनके साथ आप पहले से ही थोड़ा सा इन जानकारियों का अधर्प्रतान करें और विभाग जो करने जा रहे है उ इसके समयद में जो है जिला प्रशासन को संभाग के प्रशासन को आप सुचित करें क्यूंकि ये जो काम है मैंने जिसे बता है केवल बिभाग कहीं काम नहीं है और इस काम को जो इंपेक्ट है और वो इंपेक्ट को के लिए आउसक होगा एक बिभाग कारिया हुजना में ह तो उन काम को केवल विभाग अपने सर पे अपने बल उतेवे आपके लिए नहीं कर सकते हैं। इसलिए हमें जिला प्रशासन की सहायता की सभागीता की यापक आवसकता होंगे। इसलिए हमने चाहा कि मेरे आने से भी ज़्यादा जुरूरी है कि संभाग के मुख्या आए और वहां के लोकेल कलेक्टर लोकेल प्रशासन को इसका जानकारी हो हमको भी आमन्टर नाम करें। और अभी तो बहुत लंबा प्रशासन के जो कलेक्टर से लेके जो अमारे अधिकारी है उन तक ज़ए इन बातों को आपको ले जाना है। जो दिसानेटर्स हम लोगे जारी किया है वो दिसानेटर्स को कौपी मैंने कलेक्टर को भी दिया है। और उनको प्रिठक सभी मैंने लिखा है कि ये ऐसा एक सर्वेक्शन कारिया है, बहुत ही महत्पून है। और यह सर्वेक्शन कारिया क्वालिटी के साथ जोड़े हम करें तो इसका व्यापक असर और वह असर ऐसा है कि जो सकरात्मक पोजितिव असर जो है विभाग के कारियों के साथ साथ प्रडेश के जो शीषाई, शांता, बृत्ति का जो हम लोग जो अभिकल्पित लक्ष हम ल तो मेरे तरब से उल्री उनको यह जानकारी देडी गई है, बताया गया है, अपने ग्रूप में भी बताया गया है, लेकिन मैं चाहूंगा कि अपने अपने स्तर पे आप आपका जितना चैनल है, उन चैनल के माज़दम से यह जाग रहे दे, कल यह सा नहीं होना चाहिए, क जो हमारे ईस्तर के अधिकारी है, एस्तर के अधिकारी है, स इस्तर के अधिकारी है, वो अपने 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 लेवल के घुझिला प्रस्kel twists के अधिकारियों का सत्प्रशिक मदख जो आवश्च Spirit है विश्सथ को आपनो बेंगे, अभी बरिहा साम उजे पूछ रहे थे क किसी को अभी विकास जात्रा के दौरान जदी उनको ड्यूटी लगाई जाती है क्या होगा कोशिज हमारे यह है कि ड्यूटी ना लगे हम लोग ने लिखा भी है कि अथासंभब दूसरे कारियों से उनको मुगत रखा जाये लेकिन आप यह सुची देखे होंगे कि इसमें स्थिति बन सकती है इस स्थिति में भी हमारे कहना है कि जो जिती लगेगा मुश्किल से दो या थीं दिन का मैं आप उन उसको कंपेंसर कर सकते हैं आगया भी चे करके कंपेंसर कर सकते हैं कूल मिला कि कोशिज ही होना चाहिए कि जो हम लोग ने 14 तारिक से लेके 26 का कोई नौ तरीकों भी नौ दस को भी जाकर करना चाहे तो रोक टोक नहीं है यह आपका अकलन है आप देखिए क्योंकि आपको पॉसतन जो है 5-6, 7 इतने होगा एक जो तीम है उसको इससे जादा काम नहीं होगा तो मुझे लगता है कि कि डिपेंडिंग अपन कि कितना बड़ा काम है कितना बड़ा डाटा एंक्री करना है दो से तिन दिन में छोटा बटा जो है इसली आपका संभाव है जो बड़ा है उसमें लें वान विक की जोरत पर सकता है हो सकते हैं एक ही जगा का दो बर जाने का जोरत पर सकता है बट कि देखा जाए एक दिन का भी ओसरतले तो तीन दिन में एक्षिली कंप्लेट होना चाहिए हमने बहुत लंबा पीरियोद रखा है 14 से लेके 26 सोड़ है ये किसी को एक्स्क्यूज ना रहे कि हमने बहुत जल्दी बज़े में किया और गलत आंकरे हमने वहां पे लगा लिया तो मेरा उनुरुद है कि आपके लिए परियाव समय है लगवाद दो हटे का हम लोग इसमें समय रहा है सर्वेक्शन का और जितने काम हर अधिकारी को मिल रहे है उस जो बहुत सारे डेटर जो है आपके पास already आजिस्टर में उसमें है के बला आपको उसको अपडेटिब जांकरी को इसमें धालना है दूसरी जो मैं रिक्वेस करूँड़ा कि किसी और स्थिति में कोई जो है पढ़ा के या धुता के वो जानकारी को ना रहने क्यूंकि आप लिस्ट में निखियेगा कि हमने लगवाब पांस सार का जानकारी लिया है एरा चोधा चोधा पंदरा पंदरा फंदरा फंदरा सुखा वाला स्थिति को हमने ले लिया है जो आपका पंदरा में सुखा पारह था तो इसका इंपेक जो है 16-17 में देखने को मिली हुगी और जैसे लास्ट येर सुखा था तो इस साल थोड़ा बहुत देखने को मिलेगी वो रिफ्लेक्ट करेगा आपका खरीप में भी और थोड़ा बहुत रवे में भी पांस साल का लेने से जा होते है एक उसद हमारा निकल के आते है कि एक्षिली उस सिच्छाई जलाशाई से या उस एडिकेट से या उस लिफ्ट डेरिगेशन से या जो हम सिच्छाई का जो सुभिध मुवया कराते है पिछले पांस साल में कौन सा येर है सब अधित्तम हुआ होगा कौन सा येर है सबसे कम हुआ होगा उसका कारण भी होगा और एक ओसब भी निकल के आते है हमारा मक्सब इसको जो आगे जोडने का ये है कि इंपेक्ट नहीं कैसे लगाए हुए इन आतरों को आप मानके चलिए जैसे अभी आप मैजू में जो रिपेयर करेंगे आवो सकता हुआ सा इसका असर तुरन तो नहीं निखेगा इसके बाद पानी भड़ेगा पानी भड़ने के बाद आप कोसिस करेंगे कि अधिक से अध इसके बाद भी आप जैसे खरिप के लिए देते ही है तो पता लग जाएगा कि इस बार आपका कार्गेट के हिसाब सब्सक्ते कितना दिया है यह जो फाइब यर्स का अकलन है और इस समय का वास्तविक अकलन है उसको जो है इस साल का अथरा उनिस का जो आपका खरिप में यह रभी में जो आप पानी देंगे उसके साथ तूलना हम लोग बाद में घड़ सकते हैं तो इसलिए मेरा ही कहना है कि इसको बढ़ाना घटाना जैसे जो है काम हम ना करें क्योंकि सही इंपेक्ट हमें अकला नहीं कर पाएगे मुझे यह भी बताते है कि जैसे बहुत सार इस तरह का एंडिकेट होंगे जहां पे पानी नवाला भड़ा हुआ है लेकिन किवल पानी भड़ा भड़ा है धो किनारे जो सम्रिट या जो संपन्न जा वेवस्था कर सकते हैं जिन्होंने पंप लगा लिया और उन्होंने सिच्छाई तरा लिया लेकिन पूरे गाउं को उस एनिक अच्छे मिलता नहीं है कुई कबी कभी इस प्रकर्ण के न्यूज भी आधा है कि एनिकेट बन गया है लेकिन ठाली है पानी रुकता हैं तो इससे एक आकनी होगा कि jewels क्या यह प्राकिटिक करण से नहीं है क्या इस बार कोई काम के करण आपने गेट खोल गया इसलिए पानी निकल गया क्या कारण है इन कारणों को एक बार जाना बहुत आवश्यक है क्योंकि इससे बहुत बद्ना हमारा हो रहा है क्योंकि बहुत ही समयने तोर पे कभी-कभी लोग पिपनी कर देते हैं कि जो बनाते हैं कोई काम का नहीं है जबकि मैं यह मानता हूं ऐसी बात नहीं है जिस मेहमें आपके साथ जितना स्ट्रक्सर बनाये हैं अधिकां से बहुत फाइडा हो रहे हैं लेकिन इसको क्या और बढ़ा सकते हैं मुझे अभी किसी अधिकारी ने बताया कि पानी फूरा भड़ा हुआ है लेकि उसको ले जाने के लिए जो कनाल आपको बनाना है वो उसके लिए लोग तयार नहीं है तो हो सकता है आज आज जब सर्वेक्शन करें यह निकल कि आपका सुझाब में आ जाए कि नहीं इसको भुवरजन का ज़ोरत नहीं है हम जो है पाइप से ही पानी को ले जाके कहां और ले जाए जहां से चालिज हेक्टियर, स्वा हेक्टियर, दो सो हेक्टियर लोगों को हम सिच्छाई सुपिदा दे सकते हैं क्योंकि जितना आपका एनिके पुरा जागरू किसार है तो उन्हों का मांता कि यहां पर पानी रोपने का वेबस्ता हो जाए तो हमें वो पानी से अच्छा जो है सब्जी माजी खेतीका हो सकता है तो यह कोई धान की बात नहीं है आप जो नगदी फसल है उसके लिए भ्यापक कारियों जना इन सार्वेक्शन आप बना सकते हैं तो मैं चाहूंगा जब इसको आप करें बिकुल मेकनिकल तोर पर ना करें तो अभी फोटो लेने की बात हो रही है हम लोग ने कहा कि फोटो फाइट लगाना है और उसका कारण यह था क्योंकि ने तो हमारा एक प्रभिट्टी होता है कि हम सिधा सामने का फोटो लेके लेकिन सामधन भी बढ़ते कोई सेल्फी किसने के चकर में बहुत दुर्गतना होती जाती है तो मैं नहीं सामधा कि इस सर्वेक्शन में कोई ऐसे दगर से फोटो किसने चले जाए जिससे जो है दिक्ताज हो लेकिन इन फोटो में हम क्या चाहते है आप जब मुयाना पर्सनेल पिक्निक विजित फोटोग्राफ लगाने की नहीं है इसमें उन जरूरत जरूरी से और यह पानी लवाला भरा दुआ है मैं उनको क्योंकि मैं 3D डामेंट्सर में डेखनी सकता लेकिन तीनों अलग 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 कोने से एक स्पील के तरफ से स्पीलोवर के तरफ स अलग अलग जदी आप लेते हैं तो अलते बैठी विछे उसका एक अपलान हो जाए है कि आने माले समय में उसने विडियो कभी वेवस्ता हम कर सकते हैं 10 लोग करें का गिरें का पुरन प्र और अपलॉड करें तो पुरा बैठी बैठी है आपका पुरा जलासतया के बारे म है क्लिक करेगा तो पुरा देख जाएगा कैसा लेखता है लेकिन इन फटो का चायल बहुत अच्छा होना से लिए ताकि उस जलाज़ाई किस स्थिति में है आज के स्थिति में वह स्थिति वहां परिदर से थोना चाहिए और जहां जो बाते हम लोग लिखा है कि यदि उसका हेडी में कोई प्रोब्लेम है कतलिफ है या गेट खराब है या दूठ फुट गया है जड़ा जिन हो गया है ठीक हालत में नहीं है उसका नहार का सिस्टेम में कोई इसू है रेगुलेटर में कोई इसू है वो फोटोग्राफ उसका ज़रूर अपलोड होना चाहिए क्योंक है और अब तो यह सक्सेस स्टोरी आपका बनेगी और वो सक्सेस स्टोरी तभी बन पाएगी जब आप सही दिशा में इसका फोटोग्राफी का लोकेट करेंगे और उन जो डिक्कते हैं उन डिक्कतों को आप यहां पे रेखांके करेंगे इस पुड़े सर्वेट सर्क महात्पुन बार यह ही है कि आप जो यहां पे कारियों जना बनाएगे कि आने कारों से यदि उसमें हमें कुछ मरमत क्या हो सकता है कुछ सुधार करने क्या हो सकता है और यह भी हो सकता है कि सुधार के लिए आप सकता नहीं है तो जहां नहीं है तो कोई सुगी लेकिन जहां है उन सुधार के जहां हो सकता है उसका एक layout और एक stage 1 estimation आप तुरंट इसी जर्वेक्शन के दोरन करेंगे उसके लिए अलाज से आदेश का protection नहीं करेंगे आप पहले बना लेंगे जैसे आप लोग T.S. के लिए बनाते हैं बिल्कुल ऐसी ताइप से बना लेंगे मरमट के पूरा अधिकार इसी लेवल पर ही है तो आपको बरिस्त अधिकारी अस्तर तक जाने का विए अब सकता नहीं है आप प्रब्लेम ही आएगी कि आपके पास मा आपको खर्षा हो रहा है मालीजे तीनों को अधिया मरमट करे कोई विशेश टक्निक मरमट है मालीजे 15 राक रुपया खर्षा आपका अलेडी बूक किये हुए दूसरा कुछ और सीजे है और आपके वाद इतना नहीं है जो 15 राक आप पुरा-पुरा खर्षा कार पाते है माली जाते वाद 10 राक रुपया से आप उसको मरमट करने के बाद वह सकता साल बर में और जरुत प्रयाक को आपको करना हो और यदि आपको लगता है कि नहीं 10 राक हम उपलब भीवा के बज़ट से करा सकते हैं 5 राक का प्रब्लेम आईगी वह लिस्टिंग कर लिजे कि य को जो है हम DMF या एक हम DMF से कर देते हैं ऐसा कार्यों का ऐसा निचर है जिसे केबल खुडाई करने से हो जाते हैं वह हो सकते है गहरी करन के लिए वह कुछ मनरेगा से करके कुछ और बहुत सार इस डिस्टिक है जो एस्पिरिशनल डिस्टिक से उसनों भी दिखिएगा कि यूंको अलग से फॉन मिलता है नकसल प्रभाविट एक सेक्टर के लिए अलग से फॉन के पास होते हैं तो खुल मिला के आपको कार्यों का तैयर होना चाहिए कार्यों के तैयर है इसी महिने आप जिला प्रसाशन से अनुमति लेके जून में और या वर्सा होने तक आप उ लेकिन बहुत साय से काम होगा जो फंद्रों द्र Anyways का रिप्यार मीं हो सकता है फंद्रों दिन विज दिन ने आपको हो सकता है लेकिन यह कोई published ने नहीं है इसलिए यह भी हम दिमाद में या रखी पी जो भी रासी है इस वार तो इसी में ही स्वाः करना ही जो आपको सब शुक्रीम करन कर सके और जिससे आज यृदि आप 2,00 रूपय किसी काम में खर्षा कर रहे हैं तो जिससे 20,00 रूपय का भले वो नगत रशी के रूप में आपको लोगों को मिले ना मिले लेकिन पानी मिले शिंचाई का साधन मिले उनका खेटी किसानी का लिए अधिक समाई क करने के बात करते हैं वो हो ऐसा इंपक उस 2,00 रूपया से तेखना चाहिए कुल मिला के जो भी खर साब करें उसका 10 टाइम स्काइडा जो है होना चाहिए और कुछ ऐसा बुनियादी आवसक्ता ही होता है जो करने हैं आपको तो वो जदी इस समझ समभब नहीं होता है लेक कारिश नहीं होना साहिए इस बार सबसे अच्छी बात यह है कि चातिजगर शासवन ने आपके हमारे भिभाग को मरम मट प्यार के लिए जो रख रख आपके लिए इस बार सबसे अधिक प्रावधान इस साल किया है और परन्तो ये रासी का दुर्पयुक नहीं होना इसी प्हुशने तुरखे साहिए कि किसी फ़लाना संभाद में बहुत सरे स्वागत्द भार बना दाके आपत आए स्वागत भार इतने सारे जोरोष है कि हम recipients हो जाए मनमत हो जाए साब शुतुरा रहे विवस्ता हो जाए सुदुरी परन हो जाए उसके बाद स्वागती ज कि आपका वही तुटा-फुटा बड़ा है पानी नहीं है तो किसको स्वागत करें गया तो मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग बहुत जिम्मेदर अधिकारी है यह सब ना बोलना सिखे जो चीज दो दिल आगे तक हम फॉस्पोन कर सकते हैं उन कार्यों को जो है बिल्कुल न इस बार एक ब्रिहत अभियान हो कि हमारे इसमें स्ट्रक्शन से यह तो लगवग तीन हजार मैंने देखा भी लगवग तीन हजार जिसमें आपका सोलो सो पंचानुबई जो है जलासे है बेपवर्तन जो है 585 है एनिकेट 589 है लिफ्ट इरिगेशन प्रजेक्ट लगवग स्ट्रक्शर है जिसमें आम लोग ब्रिवत को आख नहीं लिया है और मैध्धम को भी नहीं लिया है लेकिन इनको जोगे हम सुझद्री करना नहीं कर पाएं तो क्या मतलब है इतने रासी जो है केबल कीन कारूं में हम खर्चा करते उसका एबर आकलन करना बहुत होड़ी है आप पिछले पास साल का अकलन करनी जीए और देखिए कि आपको रूपिया बहुत कम नहीं गया है रूपिया कत्ती वर्स लाता है आपको पास लेकिन उसका हम क्या कोई दूजेंग दोंस बना के रखा है दोंस वाला तो अभिधान में है नहीं कि क्या नहीं कर सकते यह को क चुछ कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं कि वह सीरी है तो ये ऐसा अपसर है जिसमें आप सब्सीर शर्वेर्ट मह Do हूह होुए मूश्य से रावलू से क्या काम करना है कि काम कि प्रायिक बिसी को कि बंद करना ​。」 तो गेंद करने पहरी पर करने किसे को रंगलोगन करने तो रंगलोगन कराएंगे किसे को नहन पुता-फुता है थोड़ा बहुत कुछ नहीं 25 मितार निकला हुआ है जीट करने से काम हो जाता है तो वह करा लेंगे तो पुल मिलाके यह एक ऐसा सर्वेक्शन है जिससे हमारा जो गैप है आज 20 लाग हैंतिय होगते रहता है जुमते रहता है ना फीने ना की वराबर हम देते हैं मैं देहर लाग Industri Lazти लाग मैसि मैंने देखा है मैसिमum पियल ही अपर उन्हें दियार के ताम बते है सिच्छाई क्या जब बर्षाग होती है खरिब के समय देने के लिए है सिच्छाई विवस्ता तो जब पानी नहीं बर्षेंगे उस समय के लिए है तो हमारे structure इतनों मजबूत होना चलिए और ये पानी का अच्छे से हमें यूज करना से है तो मेरा रिक्वेस्ट है कि इसको दिमाद में रखते हुए हम इस सर्वेक्शन को करें और यह अंधादून खर्षा करने का नहीं है आप तो कोसिस करेंगे जिला में जो अन्ना स्रोथ है उन स्रोथों सही कैसे इन कायों के लिए आप राशी प्राप कर सकते हैं और जो हमारे लगवक साथ लाख एक्टियर का जो गैप है उस गैप को हमें कम करना है तो आज यह सर्वेक्शन के बाद जो आप काम करेंगे मानके चलूँगा कि अगले एक महिना मेने जरूर बोला है लेकिन पूना हम जो सर्वेक्शन करें देखना चाहिए कि यह जो सर्वेक्शन कि गलिए को चीनिथ करने बाद जो व्युवाग के अपने बज़ेत से और दिलाप्रसाशन के मदद से जो काम हमें किया इन कारियों के बदावला आज एक लाख हेक्टियर यह दो लाख हेक्टियर शिचाई जो पहले रूपांकित था लेकिन होते नहीं थे वो होने लागा यही इंपेक्ट होगा ना हमें 20 लग के बाहर नहीं मिलेगा वो उसी का अंदर ही गैप वहां कितना कम किये यह हमारे गैप को कम करने का भ्यान है और उसी के साथ योदि नया कोई जिशा हमें मिल जाती है नया कोई बिंडू मिल जाता है और नया कुछ करने का तरीका हमें मालूम हो जाता है, या हमें जिसमें अभी तक दिमाग नहीं लगाए है, जिसके लिए कोई प्रोग्राम नहीं बनाया है, उन प्रोग्राम लेने का भी हो सकते हैं, आप पर यह बन के आजाए हैं। तो इन गृष्टि से इसको देखिए और हमारे प्रधानमंत्री जी का जो सपना है कि 2022 तक में किसान के आमदनी धुगना उनका प्रिति होना चाहिए, उन्होंने कहा है कि हर खेट में पानी हो, ठीक है, तो उन्होंने इसके लिए हम सब को दक्स दिया है, और प्रधानमंत्री कि प्रिसी शिचाय योजना, उसको हम भी लागो कर रहा है, लेकिन तीन जो हमारे प्रायर्टी जो शिचाय योजना है, उसके जो कर रहा है, लेकिन मैं चाहूंगा कि ये हर छोटे वरे योजना में भी वही प्रायर्टी हमारा होना चाहिए, कि किसानों का आमदनी धुगन हर खेट में पानी हो उसके लिए हमारे मंत्री जी में भी लगाकार इस दिशा में हमको लक्स दिया रहे तो यह समाई है कि हम लोग कृत्षांतर पिठ होके इस सर्वेक्षन को उस लिहास से ले यह कोई बिल्कुल छोटा मता उस प्रकार के सर्वेक्षन नहीं है यह बहुत मह अब पूर्ण सर्वेक्षन है और इस जो प्रयास है इस भागिरत प्रयास है उन खेतों तक चामत अब पानी हम लेके नहीं जा पाए है यह जित को हमने सपना जरूर डिखा है कि आपके खेट तक जाएगा लेकिन सालों से किसी ना किसी कारण से वो पानी वहां तक लेके जाएगा तो उस विर्ष्टी से इस स्कीम को आप लोग देखें स्वर्वेक्षन में भाग ले और जो भी आपका मन में परस्न हो वो सारे सिज़े तो आपने पुछे होंगे उसको निरसन करें तभी पी जो हमारे जो मास्टर ट्रेनर है उनके संपर्प में रहें ब्यापक इंपेक्ट जो है यह आने वाले समय में चप्टेजगर में टेखने को मेलेगी इनी बातों के साथ मैं आपनों को बहुत-बहुत सुखा मने देता हूं और उमीद करूंगा ठीक अभी बहुत बाहर जो है 42-43 डिग्री चल रही है और यह धिरे-धिरे 41 तक मैंने आप खुद देखे हैं कि जीलो में 48 डिग्री तक चले जाते है 49 तक चले जाते हैं तो ऐसा समय में यह काम करना है लेकिन समय आपको को सुनना है कि क्या आर्ली मोर्णिक करना है या सेकंड हम में करना है और मुझा लगता है यह विभागया है पुरा सुबे सुबे आप नि निकल जाए आराम से साथा नौ वजे तक सर्वेक्शन का का कम पुरा हो सकता है तो दिमते लगानी के बात वरे वरियाजे वो दिवती या तो सेकंड आप में लगेगा जो जिला प्रोसेशन लगाते है और जो तीम जाते है कि पांस बजे तो कोई नहीं जाएगा छे बजे अब आपने अपने ब्रूप में अप्लोद करें बहुत अच्छा लगेगा आज हमने वही पे फ्लक्स में चाही लेके गया है वही पे बैठे वही पी नस्ता किया है ना सर्वेक्शन भी किया और आराम से छे बजे से बने आप भूप तो रहता ही है आराम से और नौ बजे कि अपता काम फिरी सोगया करना लगा दो-लतिन दिन के हैं तो पुरा पुराकाम हो सा separates estimatesront लेना है वही पिता अलगा कि के मास लोग है गारी में ब्रैखा लिजिए अपकाने बिखा लिजिए आपकार गारी हैह उसले हो दो-दिन लोग और देखा लिजिए साथ मैर से बहतर आप जानता है, मैं पूरे टीम को जो डेटा सेक्टर है, हमारे NIC का टीमें को बहुत बहुत पदाए दूँगा, कि बहुत अच्छा एप आप लोग में बनाये, और ये एप को होने से ये फाइदा है, कि आप सारे सीजे आम लोगेट कर सकते हैं, मैं आज देखी भी रहा था ग्रूप में जो फटो आ रहा है, इसमें ओडिनेट्स भी आ रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है, और ये सारे सीजे आप लोग उसका ट्रेक कर सकते हैं, और एक क्लिक में सारे जनकरिया हो जाएंगे, मैं ये भी जानता हूँ कि काफी लोगों का ऐस जो है, आप 50 प्ल करेंगे, मैरे से बहतर आप जाते हैं, ताइमिंग उसी से आप से रखिए, अपना स्वास्त का खैल रखिए, तकि इस गर्मी में किसी को वो ना हो, और बहुत अच्छा से करें इसको, और इमान दरी से इसको करें, और एक दूरगामी परिनाम को देने के लिए ये फुरा स इसको ज़ी आप हर पर धिमान में रखेंगे, मुझे लगता है कि हमारा जो मकसद है कि सिचाई, रख्वा, रुपांकिक और वास्तविक में जो गैप है, उसको हम बूर कर पाएंगे, और हर खिट में पानी पहुंसाने का जवा हमारा लक्स है, उसको भी हम प्राप कर सकें और इसानों के दुगनी आई या इसानों के लिए कितना गड़े कम है, तो वो लक्स को हम प्राप करने में बहुत मदद होगी, मैं मेरी और से मंत्री महुदाई के और से भी मैं आप लोको बहुत बहुत सुखकमने दूँगा, और उमिट करूँगा कि इसको बहुत नुटिजा के निकलेगा, तो आप बहुत सांधनी पुर्वर, इन बातों को यहां पर लिखे, अफ्लोड करे, क्योंकि एक शे महीने बाल इसका नुटिजा जरूर जो है, मैं पोजिटिव मान के समनां के बहुत अच्छा होगा, और यह आपके हाथ में है, मराप कर सकते है बहुत बहुत सुपक्छाम नहीं और बहुत खन्यबाद के आपके उना बहुत अच्छा से आज का चैनिग्र प्रोण में अटे जक्ते है, आज़िए…